वेलकम गाइस, यहाँ पर कक्षा 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षाओं को रिजल्ट के लेकर एक और अहम खबर आ रही है। मूल्यांकन कार्य बड़ी तेजी से कराया जा रहा है, जिससे तय समय से पहले ही रिजल्ट को घोषित कर दिया गया है। तो यहाँ पर 10वीं का 100 व 12वीं का 99 7.5% मूल्यांकन कार्य। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको अनअकैडमी द्वारा बेहतरीन ऑफर के बारे में बता देना चाहता हूँ। यहाँ पर Yalgaar batch, early evolve batch, JEE main and advance 2023 और 24 के छात्रों के लिए स्टार्ट हो चुके हैं और quick concept revision batch JEE main 2022 के छात्रों के लिए 30 मार्च से शुरू होने वाला है। इतना ही नहीं, all India online test series IIT JEE main और एडवांस के छात्रों के लिए जस्ट नौ सौ निन्यानवे रुपये में अवेलेबल है और ज़्यादा डिटेल्स आप स्क्रीन पर देख सकते हो। इसके साथ ही guys IIT JEE super 30 test series भी यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है। 28 तारीख को शाम को 6 बजे आप देख सकते हो। इस टेस्ट सीरीज में टॉप क्वालिटी क्वेश्चंस रहते हैं जो टॉप एजुकेटर के द्वारा बनाए जाते हैं। फाइनल एंड फुल रिवीजन रहता है जेई 2022 के छात्रों के लिए। और गाइस इसके साथ ही एवरी वीक 50 लकी विनर्स को सरप्राइज गिफ्ट भी अनअकैडमी की तरफ से दिए जाते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पर डेली शाम को 6 बजे IIT JEE super 30 test, test series कराई जा रही है, तो इसमें पार्टिसिपेट कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में। अगर आप कोई भी सब्सक्रिप्शन परचेज करते हो तो मेरा कोड PH1 यूज जरूर करना और आपको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। वो पूरा हो चुका है। जी हाँ गाइस, बहुत बड़ी खबर है आपके मूल्यांकन कार्य को लेकर, कॉपियों की जांच को लेकर। आपका काम कॉपियों की जांच है वो लगभग लगभग समाप्ति की तरफ है। 95% तक आपकी जो मूल्यांकन कार्य है वो पूरा हो चुका है। अब सिर्फ और सिर्फ अंकों के अपडेशन का काम बचा हुआ है जो कि ऑनलाइन किया जा रहा है। इसको देखते हुए ऐसा अंदाजा लगाने की कोशिश की जा रही है कि अप्रैल के अंत तक परिणाम आने की उम्मीद है और कक्षा 5वीं और 8वीं की परीक्षाएं वो 1 तारीख से शुरू हो जाएंगी। यहाँ पर भास्कर संवाददाता धार की तरफ से यह आर्टिकल छापा हुआ है, जिसको मैं विस्तार से आपको पढ़ करके बताने वाला हूं। यानी बोर्ड परीक्षाओं का मूल्यांकन अंतिम चरण में है। जिले में हाई स्कूल की 100% उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन हो गया है, वहीं हायर सेकेंडरी का 97.5% मूल्यांकन हो गया है। तो ये खबर धार जिले से आई हुई है, जहां पर लगभग लगभग कॉपियों का मूल्यांकन वो समाप्त हो चुका है। शिक्षा विभाग ने 10 अप्रैल तक प्रत्येक जिले से रिजल्ट मांगा है। इसके चलते कयास लगाए जा रहे हैं कि अप्रैल के अंत तक या मई के शुरुआती सप्ताह में बोर्ड परीक्षाओं के परिणाम घोषित हो जाएंगे। तो कोरोना काल के चलते 2 साल से शैक्षणिक व्यवस्थाएं गड़बड़ा रही थी, इसका असर बच्चों की शिक्षा पर भी देखा गया है। तो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हो यानी कि 10 अप्रैल तक बोर्ड ने आदेश जारी किया है, जितने भी जिले हैं मध्य प्रदेश के कि वह अपना अपना रिजल्ट है बोर्ड को सौंप दें, जिससे कि उनको रिजल्ट डिक्लेयर करने में देरी का सामना न करना पड़े। क्योंकि जब तक जिले के द्वारा अंकों को ऑनलाइन अपडेट नहीं किया जाएगा बोर्ड के पास, तब तक वह रिजल्ट डिक्लेयर नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वो उन अंकों को एक साथ समायोजित करके ऑनलाइन वेबसाइट पर अपलोड किया जाता है। फिर उसके बाद बोर्ड के द्वारा एक निर्धारित तारीख डिसाइड की जाती है और उस तारीख को जो आपका कक्षा 10वीं और 12वीं का रिजल्ट है वो पब्लिश किया जाता है। तो 10 अप्रैल तक जितने भी जिले हैं सभी को कक्षा 10वीं और 12वीं के अंकों को अपडेट कर देना है। उसके बाद हो सकता है कि एक या दो दिन का टाइम और लगे, तो 15 तारीख तक ऑनलाइन यानी पोर्टल पर अपडेट अपडेट हो जाएंगे। उसके बाद 20 अप्रैल से 25 अप्रैल के बीच में रिजल्ट डिक्लेयर होने की पूरी पूरी संभावना यहाँ पर दिखाई दे रही है।